सवाई मादूपूर में धडलने से जारी अवैद बजरी खनन नेवं परिवहन पर अब पुलिस प्रशासन ने शिक अंजा कसना शिरू कर दिया है इसकड़ी में पुलिस प्रशासन वे खनेज विभा की टीम ने सयुक्त रूप से कारिवाई करते वे अवैद बजरी से भरे चार डम पर साथ एक्टर टूली वे एक ट्रॉक जब्त किया सुरवाल थाना शेत्र की जोपडा गाउं में बनास नदी में अवैद बजरी खनन की सूचना मिली थी जिस पर अतिरिक पुलिस अदिक्षक दर्मेंद्र यादव के नेतरतु में पुलिस एवं प्रशासन एवं खनेज विभा की टीम तोरा बनास नदी में दबिश्ती वहीं पुलिस ने अन्य जगहों पर कारिवाई करते वे चार डंपर वे एक ट्रॉक जब्त किया है पुलिस की इस कारिवाई से खनन माफिया में हरकम मज़ गया है जोपड़ा गाउं जो कि सूरवाल थाना शेतर में पढ़ता है और बॉली और चौत का बरबडा थाने की बाउंडरी से लगता है वहां से बजरी खनन की लगातार शिकायते आ रही थी उस शिकायत पर कल रात को ही हमने चार दंपर जो वहां से बजड़ी का परिवन कर रहे थे उनको हमने बॉली थानाशेत्र में जब्त किया है और उनके खिलाव हूं कामनी करवाई कर रहे हैं उसके अलावा एक दंपर हमने मांडाउन थानाशेत्र में कि बज़री उसी अलाके से लेके आ रहा था उसको भी हमने जब्त किया है उसके अलावा हमारी एक टीम इसमें एडिशन एस्पी हेड़कॉर्टर सभी एसजीम साहिबान जिसमें एसजीम चौत का परवाड़ा और एसजीम बॉली उसके इलावा चार थनाधिकरियोंने नदी कि शेत्रे में जोपड़ा गाववं में एक जोउयंटरेट की जिसमें साथ ट्रेक्टर अब बिज़री से ब्रेवे हमने जब्त किये हैं बजरी से समंद में जब भी हमें शिकायत मिलती है उसको वेरिफाइ करते हैं कानुन विवस्ता की स्थिद्धी को एसेस करते हैं उसका अकलन करते हैं और रहकी करके प्रॉपर तरीके से हम कारवाई हैं